Hello Dear Friends, तो आज से आप लोगों को मिलने मला है मेरे साथ मेरा study blog, ठीक है? मैं daily अपने study routine आप लोगों को share करूंगी और बताओंगी मैं कैसे पढ़ती हूँ, क्या पढ़ती हूँ तो आप लोगों को daily routine मेरा मिलेगा, routine means study vlog, ठीक है? मैं डेली बताओं कि मैं कैसे पढ़ती हूं क्या पढ़ती हूं का पढ़ती हूं ठीक है और कितने आवर तक क्योंकि आवर भी जाना जरूरी है ठीक है inspiration मिलता है थोड़ा motivation मिलता है यहां पे देखे मैंने जैसे रखा है आज ROARO मैं बहुत दिनों से सोच रही थे लेकि सोचा नहीं निकालना पड़ता है तो आज किसी तरह से टाइम निकला है और मैं यहां पर यह बुक बता दे रही हूं यह आरो की बुक है इसके बारे में थोड़ा रिव्यू दे दरी हूं अगर आप लोगों को पसंद आएगा तो आप लोग जाएगा सोब से पर्शेश कर है और यहां पर मैं इतनी चीज को टार्गेट में लेकर चल रही हूं तो उस तरीके से मेरा ही चलेगा यहां पर आप लोग देखिए यह सारा उतर प्रतेश समिक्षा अधिकारी यह सारा यह पेपर दिया हुआ है कि कब पेपर हुआ था एक्साम डेट 14-4-2022 को फिर 15-12-21 तो इस तरीके सारा दिया हुआ है कि पेपर कैसे हुआ था कब हुआ था डेट वाइस है सब कुछ ओके देख सकते हैं यहां पर है और इससे पता नहीं कैसे देखिए सारा कुछ है में भी साइद आप लोग को क्लियर ना दिखिए हो थोड़ा मोबाइल मेरी तो इसी सेट है उत्रप्रदेश समिक्षा अधिकारी मुखे 2021 का है मुखे 2021 का है और डेट है आपका 24 अप्रेल 2022 का है मैं इस पेपर को सॉल्व करने वाली हूँ और इसमें टोटल क्वेस्टन कितने है मैं यह भी बता दू आप लोगों को कि आप लोगों कि इमर में आता होगा कि कि क्वेस्टन आते हैं और यह 2021 का ही है और आपका 2023 में एक्जाम होने ही वाला है तो यहां पर आप लोग देख सकते हैं रुक चाहिए जस्ट मिनट यह टोटल बन प्वेस्टन होगे मैं आप लोगों कि इसको जा रही हूँ और मैं अभी आप लोगों को दिखा रही हूँ कि मैं जा हा रही हूँ यहां पर अपने मिनी लेट आप लेटॉप में मजहां मुझे मिनी लेटोप ही निकलता है कि अपढ़ाइ कि counting नहीं करनी चाहिए जब तक मन करें तक पढ़ना चाहिए लेकिन आप लोगों को पता ही होगा कि सब्जेक्ट कंप्रीट करने होते हैं और बेना टाइम मैंनेज की के सब्जक कोंप्रीट करना इस इंपॉसिबल तू आप लोग यहां पे देख सकते हैं मैं यहां पे लगाने वाली हूं वन आवर का पूरा और देखे यह है वन आवर का और मैं आपको बता दू ताइम क्या हो रहा है दस बच के तेरा मिनट को दिखने रहा क्लियर देखे यहां पर दस बचे तेरा मिनट यहां पर दीख रहा है यह क्लॉप लग रहा है ठीक है तो मैं इसको आप जा रही हूं ओके पाई अब मैं मिलती हूं आप लोगों से वनावर बाद पर देख लिए प्लिट करने वाली हूं तो मेरा आप लोग यहां पर देख सकते हैं एक अपने पढ़ाई को यहां पर आपके अपने पढ़ाई को आप चूकि मेरा फोस्ट जैस तो बिलकुल भी नहीं हा था मैं भी अपने सब्काई पेस कर रही हूं तो जिसमें बढ़ा सब्सक्राइब करते हैं तो आपको बस पढ़ा होता है आपको बस पढ़ा ही करना होता है बागी कुछ नहीं करना होता है लेकिन अगर आपको काभी चीज़े बीश करने पढ़े हैं बीश बीश में आप उठना पढ़े और उसमें पांस मिनट के लिए लिए लग जाता है 15 से 20 मिनट तो इस तरह के से टाइम आपका इदर उधर वेस्टी होता है ठीक है वेस्ट नहीं काम करते हैं लेकिन फिर भी प पी फिर पर शेशन थी दो गई ओ आप लोग भी मेरे साथ इस जन्री में आप मेरे जन्री में लग सकते हैं और देखे क्या होता है आरो कप पेपर फैद में होने वाला है मैं तो बहुत ही जादे लेट यसा को इंतनी है लेकिन फिर भी मत ही मत देख हुदा ठीक है तो मैं तो इस तरीके से मैं स्टार्ट करने वाले हैं अब मैं आप लोगों को मिलती हूं बाब बाइ तो आप लोग यहां पर मुझे देख सकते हैं कि मेरा वन आवर कम चुट हो गया है और यहां पर टाइम हो रही है एक बचके तो देखके मैं 10-13 पर बैठी थी 10-14 पर और 11-19 हो गया है यानि कि टाइमर से बहुत है कि मैंने कि टाइमर लगाना बहुत जरूरी होता है क्योंकि हम लोगा काम ऐसा होता है कि बीच बीच में हमको उटना पड़ता है अब जैसे मैं यह वन आउर पर लगाया था तो इस बीच मुझे क्या करना तो इस बीच मुझे पानी लाने जाने में मुझे जरूरी भी था कि थानी है लोगों को प्यास लगे है तो फिर उसको दो जाने में कम से कम 20 दूर्ट लगता ही कम से कम जल्द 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 में कोई लिए वहां से और ऐसे तो थीम मतलacher चली जाती है अब मैं 11 ठावन पे लगाए थी 1-19 हो गया तो मैं चल्द जल्द जल्दि गई थी फिर जा गया पानी तो इस तरीक के से काफी आपका इधर जाता है तो समझ में लिए आता है और मैं यहां पर आज पूरे इस पुरे इस पूरे इस पूरे इस पूरे स्वाल कर चुकी हूं और मैं दिखाऊं आपको इसमें मेरे सायद 18 अठार क्वेस्टन साही हुए है वरूके यहां पर बताएगा कि प्राची नितिहास का कौन सा पाट है इस तरीक से पार्ट वाई डिवाइड किया है तो काफी अच्छा लगता है कि समझ में आता है कि किस एडिया से इतने वेस्टन रेज हुए है आई हुए एक्जाम में तो काफी समझ में आता चीजिए तो अब मेरा यह और यह देख सकते हैं आपना पर पेश खराब होते हैं इसे वेस्टन को बहुत अच्छे से समझ पाऊं और अगर एक बार में इसको तिक लगा दूँगा दूगे तो फिर मुसे दूबारा सॉल्ट करने में क्या मजाएगा मैं समझ नहीं पाऊंगी कि मैं उस कर गलत किया था इस बारी सही किया है या नहीं इस वाज़ास मैं कभ अगर नहीं तो अब मैं आप लोगो को मिलूंगी रात के टाइमें में इतनी ताइम से मुझे बहुत सारे काम है और जिनको मैं खत्म करने के बाद ही मिलपाँगा और जो कि इस काम को खत्म करते-करते मुझे आठ बच जाएगा तो एक टाइमिंग है बस उसमें पढ़ते अब लोगों 10 गंटा-12 गंटा-5 गंटा मिला हुए घर पर रहन के पर काफी जादे चीजी हो जाती है तो इसको मैंनेज्बिक ना पड़ता है तो इस वज़ा से ठीक है तो अभी कि दिए बाए है तो मैं फिर आ गई हूं मैंने आप लोगों से बोला था कि मैं मिलूंगी अब लोगों से 8 बजे की करी रात में लेकिन मैं देख रहे होंगे आप लोगों कि मेरे घड़ी में भी 5-34 हो रहा है 5-34 ठीक है तो मैं अब क्यूंकि मैं प्राने गई थी तो वह लोग है नहीं हूं कर बहुत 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 बुरा लगता है कि वापस रेटर नारे जाग यहां बाएं रखी हो हर्द europé嫁 का बढ़ने जारी हैं और नहीं पुर्णिय दे हो कि हृंट बुक है सवाल 1-500 गंटा घहने को लेकिन पढ़ा मैं ने दूगर को थे कब इधर उधर काम वेगरा जो भी था तो वो चीजे तो क्या मैं अपना मिनी लैप्टॉप खुलती हूँ ठीक है और आप देख सकते हैं यूँ आ सकते की छंता आपार अब और रहें सपने सकार तो यह मुझे मिला हुआ है मुझे नहीं यह मेरे बहन को मिला था ठीक है यह मेरे दूटायविश देखिते हैं मैं कुछ लिंक समास ऐसा कुछ पढ़ने वाली हूँ दिख कम तो यह मैं समास पढ़ने जा रहे हूं किया मैं पढ़ने गिस ट्रीक है ट्रू बिस्टार्ट पो लो खूल हूं कहां पर है वारना इंसम में ताइम वेस्टी होता है मतलब मतलब तो सब पढ़ाई में काउंटिंग हो जाती है इस वजह से तो आप लोग यहां पर देख सकते हैं मेरे मिनी लैप्टॉप में और मेरा समास का चैप्टर गइंड हुआ है चुकि मैं पहले पढ़ चुकी तो बहुत पढ़ना नहीं था और यहां पर देखे मैं 154 प्वेस्टन की हूं यहां से मैं स्टार्ट क्यूं और यहां पर आप देख सकते हैं यह बुक है जो आदित्द पर प्लिकेशन की है है इसमें मुझे प्रिकेशन मिला है बहुत बहुत गलत किया है और उस question का मैं नासिस करूंगे और मैं आप लोगों को बता दू कि मेरे कितने questions सही हुए हैं तो मेरे 114 में से total 106 questions इसमें सही हुए हैं तो अक्रमित बहुत जादे गलती भी हो है उन्हीं सप़ए नासिस करना है तो मैं अब फिर लगाती हुए यहां पर लोगों से तो बंदी हो गया है तो देखे यहां पर मैं लगाने जा रही हूं चीक है चलिए मैं मिलती हुए आप लोगों से से वन आउर बाद के बाए है तो आप लोग देख सकते हैं कि मेरा वन आवर जो है वो कंप्लीट हो गया है और यहां पे आप इसमें सारा कुछ देख लीजे मोबाइल मेरे दिख रहा है सब कुछ अच्छे से फैन वगरा ठीक है दो मेरा वन आओर कंप्लीट हो गया और अब मैं पढ़ने वाली हूं वन आ अच्छे से सही नहीं कर पाई हूं लेकिन हाँ फिर भी कुछ सही हुआ है तो उस पर मुझे वर्क करना है तो मैं कल पढ़ूंगी क्योंकि मेरा मन नहीं कर रहा है उसको पढ़ने का तो मैं जा रही हूं यह करेंट पढ़ने लिए और यह हिंदे मासिक पत्र का आप लोग ंपर है यह प्रतियों की दार पर तो मैं इसको पढ़ती हूं और मैं लगाती हूं वन आओर पिर से तो आप यहां पर देखे और मैं फिर आप से मिलती हूं वन और बाद तो हेलो दोस्तों देख सकते हैं आप लोग की मेरा ये वन आउर का स्लोट समात हो गया और हो रहा है आपका 11-37 हमें तिक पका 9 बचे काई करें थी लेकिन बीच में मुझे काम हो गया है काम का मतलब की हम लोग के घर पे डिनर वगरा ये सारा कुछ और आपको पता ही हो आप कि मैं यह पढ़ी हूँ प्रतियों की तक दर पढ़ तो आप लोग कमेंट बॉक्स में जुरू बताएगा कि मैंने कितने घंटे आज पढ़ें सुह से दस बज़े से मैं स्टार्ट की थी सबादस से और सारी 11 हो गया इस तरीके से मेरी पढ़ाई हुई है तो कितना सही से मै ने पढ़ा या क्या किया अब दूसरा आप लोगों के लिए क्वेश्चन है कमेंट बॉक्स में बताना है कि जो बागों की जो गड़ना की जाती है वो कितने साल के अंतराल पर की जाती है और किस मंतराले के द्वारा ठीक है और दूसरा है कि क्वेश्चन याप लोगों य जुर्माने का बस कर दिया गया है तो वो संख्या में कितने ऐसे कानून हैं। जिनक लिए कर आवास खतम करके बस जुर्माने को रखा गया है। तो आप लोग बताएंगे ठीक है। तो इस तरह किसे कमें बॉक्स ने जूरू करिएगा। और आई वोप ये वीडियो आप लो तो चलिए अब मिलते हैं नेक्स ब्लॉक में तो थैंक यू फ्रेंस थैंक यू फो मच